हाँ जी तो चलते हैं Nainital. Nainital जाने के लिए हम लोगों ने Gurgaon से लिए train. Train हम लोगों का Gurgaon से काठगोदाम तक लेके जाएगी। रात को एट सिक्स पी एम पे ये train खुलने वाली थी एंड मॉर्निंग में फोर फिफ्टी तक हम लोगों को काठगोदाम पहुँचा दी। एंड मॉर्निंग में वहाँ पे पहुँचने के बाद हम लोग ने कैब लिए। कैब भी कैसे लिए? शेयरिंग वाले लिए। इसमें फ़ायदे हैं, वन फिफ्टी पर पर्सन लेती है। ऐसे अगर पर्सन लोगे तो एट हंड्रेड नाइन हंड्रेड मांग रहे थे। ऊपर से अकेला जाना सेफ नहीं रहती क्योंकि एक घंटे की रास्ता होती है और अंधेरा थी। तो हम लोगों ने शेयरिंग वाले लिए बहुत अच्छा था। एंड उस कैब ड्राइवर ने हम लोगों को एक होटल पे उतारे कि मैंने पहले से नहीं लिए थे। अच्छा होटल था, होटल का टूर दूंगी। एंड नेक्स्ट डे मॉर्निंग में हम लोग दूसरा कैब बुक किए एंड उस भैया ने हम लोगों को लेके जा रहे थे कैब गार्डन। तो कैब गार्डन जाने के बीच में हम लोगों को आती है नैनी मंदिर, नैनी लेक, जो लेक देख पर नैनी लेक है। एंड मॉल रोड हम लोग इसको कल विजिट करेंगे, आज हम लोग केव गार्डन जा रहे हैं। तो केव गार्डन एक टाइप की ऐसी जंगल टाइप की गार्डन है। यहाँ पे टिकट मिलती है हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन। तो दो टिकट हम लोगों ने लिए। एंड घुसते ही ना स्वागत करने के लिए लकड़ी वाले महाराज हैं जो आपको अजीब सी आवाज़ में बोलेंगे आपको स्वागत है। एंड यहाँ पे जो बोर्ड है उस पर आप पढ़ सकते हो। उसके बाद लोकेशन दी हुई है आपको कौन से साइड से जानी है, क्या जानी है, जो भी हो। पूरा जंगल टाइप की देखने में है। आगे चल के आपको टाइगर केव दिखेगा। टाइगर केव एक टाइप की गुफा है जो खतरनाक गुफा हम लोगों ने मूवी में देखे थे ना, उस टाइप की गुफा है। एंड इसमें स्टार्टिंग में जाओगे तो नॉर्मल रहेगा और जितना डीप में जाओगे ना आपको अच्छा भी लगेगा, डर भी लगेगा। जैसे लगता है ना कि एक टाइप का खतरनाक गुफा उस टाइप की। मैं तो चली नहीं पा रही थी, मैं डर रही थी। एक तो सूट पहन लिए मैंने, ऊपर से चलने में भी दिक्कत, और इतनी छोटी छोटी रास्ता मैं रेंगते रेंगते जा रही थी। एंड डर भी लग रहा था सांप होगा ना क्या होगा, फिर भी ठीक था। एंड सडनली लाइट दिखा ऊपर, तो मेरे हस्बैंड बोले तुम वहीं पे रुक जाओ, मैं तुम्हारा कुछ फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ ले लेता हूँ। तो देखो कितना अच्छा फेस आ रही है इस हल्की हल्की लाइट में। मतलब इतने मेहनत करने के बाद जो लाइट मिलती है उसमें बहुत अच्छी वाली फीलिंग्स आती है। एंड उसके बाद फाइनली हम लोगों को रास्ता मिल गया। मेरे हस्बैंड सामने जा रहे थे एंड मैंने उनको फॉलो करते करते पीछे से जा रही थी धीरे धीरे। देखो मैं कैसे रेंगते हुए जा रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा उसमें दिक्कत होती है। बहुत ही स्मॉल वो पाथवे जो है ना बहुत ही ज़्यादा पतली वाली है। मज़ा आएगा बट डर भी लगेगा आपको। तो फाइनली हम लोग बाहर निकल चुके हैं। एंड वहाँ पे जो टाइगर वाली जो आवाज़ आती है ना, तो इस टाइप के बॉक्स में आपको साउंड रहते हैं। इस टाइप के जो वाइट वाली बॉक्स है ना उसमें साउंड रहते हैं, उसी से आवाज़ वाली आती है, जैसे लग रहा है शेर है। एंड मैंने कुछ फ़ोटोज़ भी दे दिए जो हम लोगों ने वहाँ पे लिए थे। देखो उसका लोकेशन एंड लाइटिंग वहाँ पे बड़ा ही सुंदर है। हम लोगों के सारे फ़ोटोज़ बहुत अच्छा है। एंड चलो नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं नेक्स्ट प्लेस।